नमश्कार पैरिस में चल रहे आर्चरी वर्ल्ड कप स्टेज फोर की बात करें तो आज भारत को दो ब्रॉंज मैंडल हासिल हुए रिकर्व मैंड टीम ने जो है वो ब्रॉंज मैंडल हासिल किया उन्होंने ब्रॉंज मैंडल के मुकाबले में स्पेन को 6-2 से पराजित किया वहीं सेमी फाइनल में उन्हें चैनीज टाइपे से हार का सामना करना पड़ा था 0-6 से इसके अलावा अगर हम दूसरे मुकाबलों की बात करें तो रिकर्व वुमेंड में जो है टीम इवेंट में उन्होंने भी ब्रॉंज मैंडल हासिल किया रिकर्व वुमेंट टीम ने जो है उन्होंने ब्राउंज मेडल के मुकाबले में मेक्सिको को 5-4 से बराजित किया अगर सिमी फाइनल मुकाबले की बात करें तो उन्हें भी चैनिज टाइपे से 0-6 से हार का सामना करना पड़ा इसके अलाबा जो है वो रिकर्व इंडिविजिव इवेंट भी खेले गए जिसमें मिर्नाल चोहान 1-64 मुकाबले में बाहर हो गए तुशार प्रभाकर जो है वो भी 1-64 मुकाबले में बाहर हो गए धीरज और अतनुदास जो हैं अब वो एक बटा 32 का मुकाबला खेल लेंगे इसके अलावा रिकर्व मुमेन इंडिविजुल इवेंट की बात करें तो प्राची सिंग भी जो है वो एक बटा 64 एलिमिनेशन में बाहर हो गई भजन कौर, सिमरंजीत कौर और अंकिता जो भगत हैं वो एक बटा 32 का मुकाबला खेलेंगे इसके अलावा अगर हम बात करें आज जो था कंपाउंड के इंडिविजुल इवेंट भी जो है वो खेले गए एक बटा 4 एलिमिनेशन में वो बाहर हो गए एक 140 के मुकाबले 147 पॉइंट से इसके अलावा रजच चोहान अभिशेक वर्मा एक बटा 16 जो एलिमिनेशन था उसमें पराजित होकर सत्रवे स्थान पर रहे जबकि ओजस परवीन जो है वो एक बटा 32 एलिमिनेशन में बाह इसके लावा क्वाटर फाइनल मुकाबले में जो थी वो अधिती गोपीचंद पराजित हुई उन्हें आठवा स्थान मिला इसके लावा अमनीत कौर और पढ़नीत कौर जो है वो एक बटा 16 एलिमिनेशन में बाहर हो गई और उन्हें सत्रवा स्थान हासिल हुआ तो अग कमपाउंड की बात करें तो कमपाउंड मैन इंडिविजुल इवेंट में जो है वो भारती चुनोती समाप्त हो चुकी है कमपाउंड वुमेन जो इंडिविजुल इवेंट है उसमें जोती सुरेखा बची है सेमी फाइनल में पहुँच गई है जबकि कल जो है वो दो भा भारतिय कंपाउंड मैं टीम और वुमेंट में टीम दोनों फाइनल में पहुच गई है उन्नीस अगस्त को उनका फाइनल का मुकाबला होगा यानि गोल्ड मेडल के लिए दोनों भारतिय मैंस और वुमेंट में खेलेगी धन्यवाद